आज हम आनंद द्वा, यादव द्वारा रचित पाठ Jhooj Part 2 प्रस्तुत करने जा रहे हैं। पाठशाला भेजने के लिए दादा की शर्त। लेखक के दादा ने लेखक से यह वचन ले लिया कि सुबह 11 बजे तक खेत पर काम करना पड़ेगा, खेत से ही पाठशाला जाना और छुट्टी के बाद घंटा भर पशु चराना तथा काम की अधिकता पर कभी-कभी छुट्टी भी लेनी पड़ेगी। लेखक ने सभी शर्तें स्वीकार कर लीं। अगला विभाजन, कक्षा में लेखक के साथ व्यवहार। लेखक पांचवी कक्षा में जाकर बैठने लगा। कक्षा में गली के दो लड़कों के अतिरिक्त सभी अपरिचित थे। सभी लड़के लेखक से कम उम्र के थे। लेखक बाहरी अपरिचित के समान बेंच के एक कोने पर बैठ जा पर जा बैठा। कक्षा के शरारती लड़के ने लेखक की खिल्ली उड़ाई और उसका गमछा छीनकर मास्टर की मेज पर रख दिया। बीच की छुट्टी में उसी लड़के ने लेखक की धोती की लांग खोल दी। पाठशाला के बच्चे तरह-तरह से लेखक को परेशान करते रहे। इस दशा को देखकर लेखक घबराने लगा। उसका मन उदास हो गया। उसने माँ से कहकर एक नई टोपी और चड्डी मंगवा ली और स्कूल चड्डी पहनकर जाने लगा। गणित के अध्यापक शरारती लड़कों की पिटाई करते, अतः कक्षा में शरारत कम होने लगी। वसंत पाटिल साथी से प्रेरणा। वसंत पाटिल लेखक के आयु में छोटा था, किंतु पढ़ने में बहुत होशियार था। वह कक्षा का मॉनिटर था। स्वभाव से शांत था। घर से पूरी तैयारी करके आता था। पहली बेंच पर बैठता था। कक्षा में उसका सम्मान था। लेखक ने भी वसंत पाटिल के समान पूरा ध्यान पढ़ाई पर लगा दिया। वह हमेशा कुछ न कुछ पढ़ता रहता। मन की एकाग्रता के कारण गणित समझ में आने लगा। वसंत पाटिल के समान लेखक भी लड़कों के सवाल जांचने लगा। उसकी वसंत से दोस्ती हो गई। मास्टर जी भी प्रसन्न होकर उसे आनंदा नाम लेकर पुकारने लगे। मास्टर के अपनेपन और वसंता की मित्रता के कारण उसका पाठशाला में मन लगने लगा। अगला विभाजन से देखिए, मास्टर सौंदेलगेकर का प्रभाव। मास्टर सौंदेलगेकर मराठी के अध्यापक थे। वे बहुत तन्मय होकर पढ़ाते थे। उन्हें मराठी और अंग्रेजी की बहुत कविताएँ कंठस्थ थी। उनका गला सुरीला था, छंद और लय का ज्ञान था।
वे कॉलेज के साथ ऐसे, वह कविता के साथ ऐसे जुड़ते कि अभिनय करके भावबोध कराते। वह स्वयं भी कविता करते थे कभी कभी कक्षा में अपनी कविता सुना भी देते थे। लेखक तन्मय होकर सुनता था। जब लेखक खेत पर पानी लगाता था, लगाता या ढोर चराता, तब वह एकांत में कविताओं को मास्टर के हाव भाव, यति गति, आरोह अवरोह के अनुसार गाता। मास्टर की तरह अभिनय करता। उसी समय उसने अनुभव किया कि मास्टर की तरह अन्य कविताएँ भी पढ़ी जा सकती हैं। इन कविताओं का लेखक पर यह प्रभाव हुआ कि अब उसे पानी लगाते या ढोर चराते हुए अकेलापन महसूस नहीं होता था। लेखक अपने आप में ही मस्त रहने लगा, उसे एकांत अच्छा लगने लगा। लेखक ऊँची आवाज़ में कविता गाता, अभिनय करता और कभी कभी नाचने लगता। लेखक ने कविता गाने की अपनी पद्धति सीख ली। लेखक मास्टर की अपेक्षा ज़्यादा अभिनय से गाने लगा। कविता के भाव उसके चेहरे पर आने लगे। मास्टर को लेखक का कविता गायन इतना अच्छा लगा कि उन्होंने छठी सातवीं के बालकों के सामने उसे गवाया। पाठशाला में के एक समारोह में उसे गवाया। कवि के बारे में धारणा। मास्टर सौंदलगेकर स्वयं कविता करते थे। अनेक कवियों के काव्य संग्रह उनके घर में थे। वे कवियों के संस्मरण भी सुनाते थे। इससे लेखक की कवियों के बारे में धारणा बनी कि कवि भी अपने जैसा ही एक हाड़ मांस का क्रोध लोभ का मनुष्य होता है। अतः लेखक ने सोचा कि मैं भी कविता कर सकता हूँ। मास्टर जी ने अपने दरवाजे की मालती लता पर कविता लिखी थी। लेखक ने मालती लता व कविता दोनों देखी थी। इससे लेखक को लगा कि मैं भी अपने खेतों पर, गाँव पर, गाँव के लोगों पर कविता लिख सकता हूँ। अतः भैंस चराते चराते फ़सलों पर या जंगली फूलों पर लेखक भी तुकबंदी करने लगा। उन कविताओं को गुनगुनाता और मास्टर जी को दिखाता। लेखक को कविता लिखने की इतनी धुन लगी कि यदि कागज़ पेंसिल न होता तो कंकड़ से पत्थर की शिला पर लिख लेता और लकड़ी के टुकड़े से भैंस की पीठ पर लिख लेता। कंठस्थ होने पर उसे पहुँच देता। कविता का प्रशिक्षण। लेखक अपनी कविता मास्टर जी को दिखाता। कभी कभी कविता दिखाने के लिए रात को ही मास्टर जी के घर पहुँच जाता। मास्टर जी उसे कविता का शास्त्र समझाते, छंद, लय, अलंकारों का ज्ञान कराते, शुद्ध लेखन के नियम बताते।
लेखक की तरह ही पुस्तक देते। उन्होंने उसे कविता करने की अनेक ढर्रे सिखाते। इस प्रकार लेखक को मास्टर की निकटता तो मिलती ही थी, उसकी मराठी भाषा भी सुधरने लगी। शब्द का महत्व समझ में आया। अलंकार, छंद, लय आदि को सूक्ष्मता से देखने का अभ्यास बढ़ा। तो इस पर इस प्रकार आप इस पाठ में यह समझ सके हैं कि लेखक ने पूरी जूझ, पूरी ताकत लगा दी अपने आप को शिक्षित करने के लिए। धन्यवाद।